हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। प्रिय मित्रों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel की और एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं 26 सितंबर दिन मंगलवार का राशिफल आपके लिए आज का दिन कैसा रहेगा। उससे पहले हम जान लेते हैं आज के पंचांग और ग्रह गोचर की स्थितियों के बारे में। आज का पंचांग तो आज दिन मंगलवार रहेगा, शुक्ल पक्ष सदर शरद ऋतु और द्वादश तिथि है। आज के दिन नक्षत्र जो है वो श्रवण नक्षत्र है और आज की तिथि हिंदू पंचांग के अनुसार आज द्वादश तिथि रहेगी। इसी के साथ आज जो है अभिजीत मुहूर्त, जिसमें कि आप सारे कुछ कर सकते हैं, वो ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से बारह बजकर छत्तीस मिनट रहेगा। आज दिशाशूल उत्तर दिशा की ओर होगा। वहीं राहु काल का समय आज तीन बजकर बारह मिनट से चार बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। यह थी आज का पंचांग। अब जानते हैं कि आज का राशिफल आपके लिए कैसा रहेगा। आपको बताएंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, लव लाइफ, आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके जीवन में किस प्रकार से धन की प्राप्ति होगी, जीवन में चल रही परेशानियां, आर्थिक तंगियों और कठिनाइयों से कैसे आप छुटकारा पा सकते हैं, मान सम्मान, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में किस प्रकार से बढ़ोतरी होंगी, घर वाले, परिवार वाले, समाज वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत करेंगे, आपके मान सम्मान, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में किस प्रकार से बढ़ोतरी होंगी। मित्रों, इन सभी के बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो आपसे अनुरोध है कि आप सबसे पहले एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट हर हर महादेव कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। आज आपको आपके कार्यक्षेत्र में शाबाशी की प्राप्ति होगी। अगर आप बिजनेस व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं तो आपको इस समय ग्राहकों की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। आपके ग्राहक ज़्यादा से ज़्यादा आने वाले हैं, जिनकी वजह से आप प्रसन्न रहने वाले हैं। किसी काम में परिवार के लोगों का सहयोग मिलेगा। पारिवारिक लोगों के सहयोग से आपके सभी कार्य बनेंगे, जिससे आपकी टेंशन कम होगी और आपको ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने परिवार को देखने को मिलेगा। अगर आप प्रॉपर्टी को डीलर करते हैं, प्रॉपर्टी डील जैसा कि आप कोई प्रॉपर्टी खरीद करते हैं, ज़मीन का बिक्री करते हैं या ज़मीन की लेन देन करते हैं, तो इससे आपको आज अधिक से अधिक फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है। इससे आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। काम के प्रति आप भागदौड़ बनी रहेगी, टेंशन भी बढ़ सकता है, इसलिए धैर्य के साथ अच्छे तरीके से काम करेंगे तो आपके काम आसानी से होंगे, आपके सभी काम पूरे होंगे और आप ज़्यादा से ज़्यादा कार्य को कर सकते हैं। आज आप फिजूल की बातों में बहस कर सकते हैं। बहस में आपका ज़्यादा से ज़्यादा समय जा सकता है, इसलिए बेफजूल की बातों में जहाँ तक हो सके आप न पड़ें, न ही किसी से आपको बहस करने की ज़रूरत होगी। बेहतर होगा कि आवश्यकता पड़ने पर ही मन की बात करें, लोगों को समझाएं, लेकिन आप जो हैं मन को शांत रखें। महिलाएं जो कि इस राशि की हैं वो आप अपने घरेलू कामों में बिजी रहेंगे, घरेलू काम को ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो देंगे और बेहतरीन करने की कोशिश करेंगे। आज का दिन आपके लिए पढ़ाई के क्षेत्र से भी उत्तम रहने वाला है। विद्यार्थियों का पढ़ाई में मन लगेगा, विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिलेगी। आपकी आर्थिक स्थितियां पहले के हिसाब से काफ़ी सुधरेंगी। आप अपने खर्चों को भी लगाम में करें। खर्चे इस समय दिन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं, खर्चों को कम करना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। वहीं पिछले कई दिनों से आप जो हैं आप पर शत्रु हावी होने का प्रयास कर रहे हैं या आप किसी संकट में हैं और आपकी आर्थिक स्थितियां भी ठीक नहीं चल रही थी और आपके कॉन्फिडेंट जो है वो भी लो हो रहा था और आपको भविष्य को लेकर चिंता भी ज़्यादा हो रही थी, लेकिन अब से आपका इन सभी में सुधार होगा और आप अपने कार्यक्षेत्र में मेहनत से कार्य को करोगे और सफलता भी प्राप्त होगी। इस समय जो है आपके सूर्य आपके गोचर कर रहे हैं, जिनकी वजह से आप अपने आप को पॉजिटिव महसूस करने वाले हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आज जो है आप दोस्तों के साथ लंबी बातचीत कर सकते हैं, दोस्तों को अपने मन की बात बता सकते हैं। वहीं आप मनी माइंडेड हैं, पैसों को लेकर आप ज़्यादा से ज़्यादा सोचते हैं, ये आपका गुण है, तो ऐसे में पैसे आपको आज मिलेंगे। आपका व्यवहार लचीला रहेगा, व्यवहार आपका बहुत ही स्वभावनशील रहेगा। धैर्य के साथ अगर आप कोई मेहनत करोगे तो वह मेहनत का नतीजा आपके फेवर में ही आने वाला है। आज का दिन कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप से आपको बड़ी खुशखबरी देगा और आपको आज का दिन शानदार लगने वाला है। छात्रों को सीनियर से कुछ नया सीखने को मिलेगा, जानने को मिलेगा। किसी काम को लेकर आज भागा दौड़ी भी कर सकते हैं, तो ऐसे में आपको आपके रिश्तेदारों का और सहयोगियों का सहयोग मिलेगा। अगर आप नौकरी करते हैं तो ऑफिस में आपके काम की तारीफ होगी, आपकी तारीफ होगी, आपके बात करने का तारीफ होगा। दाम्पत्य जीवन, दाम्पत्य रिश्तों में नयापन आएगा और नई योजना की शुरुआत भी आप करेंगे। दाम्पत्य जीवन भी आपका अत्यंत ही शुभ रहने वाला है। परिवार में किसी भी तरह से उत्सव का माहौल बनेगा और अपने बच्चों को उपहार भी आप देंगे। परिवार की आर्थिक स्थितियों में पहले से सुधार होगा। बच्चों में काफ़ी खुशी का माहौल आज देखा जाएगा, जिससे आप प्रसन्न होंगे। बुजुर्गों के साथ बिताया गया समय काफ़ी अत्यंत शुभ और फल देने वाला है।
बुजुर्गों का कुछ ऐसी बातें आपको दिल में लगेंगी जो आपके लिए शुभ रहेगा। आज के दिन आप अपने गुस्से को कंट्रोल में करने की अवश्य कोशिश करें। गुस्सा आपके बने बनाए कार्य को बिगाड़ सकता है, तो ऐसे में गुस्से को कंट्रोल करना आपके लिए ज़रूरी साबित होगा। कार्य क्षेत्र हो या व्यापार या व्यवसाय या आपका लव लाइफ, आपकी मनोकामनाएं हर जगह से पूरी होती हुई दिख रही है। हर प्रकार के कार्य आप करोगे जिनमें आपका डंका बजने वाला है और आप अपने आप को सौभाग्यशाली महसूस करने वाले हैं। परिवार में अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करें, पारिवारिक स्थितियों को बेहतरीन करने का प्रयास जरूर करें। घर में सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होगी और स्कूल टीचर से, पुराने स्कूल टीचर से जहां कि आप छोड़ चुके हों, पुराने स्कूल टीचर से आपकी मुलाकात होगी। दोस्तों के साथ कॉफ़ी पीने का प्लान बनाएंगे, दोस्तों के साथ कॉफ़ी पियोगे और पिलाओगे भी। रोजगार के नए अवसर भी आपको मिलेंगे। अगर आप बेरोजगार हैं तो बेरोजगारों को रोजगार के नए अवसर मिलेंगे और इन अवसरों को पाकर आप बेरोजगारी को दूर करोगे। इसलिए आपको ध्यान देने योग्य बात है कि आप जो है अपने किसी भी अपॉर्चुनिटी को, किसी भी मौके को आप हाथ से जाने ना दें, अन्यथा आप ऐसे में हर अपॉर्चुनिटी को जाने दोगे तो आप बेरोजगार ही रहोगे। इसलिए कोई भी काम मिले आप काम करें। आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी और घर परिवार में सुख संबंधी और सुख सुविधाएं बढ़े, इसके लिए आज आप कोई नए सामान की खरीदारी कर सकते हैं। खरीदारी करने का योग बन रहा है। आप मित्रों के साथ मिलकर कई मनोरंजक गतिविधियों में भाग लेंगे, इससे आपको बहुत ही खुशी मिलेगी, बहुत ही शांति की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, आज भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से और धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से भी आपको बड़ी प्रसन्नता मिलेगी और स्वास्थ्य भी आपका उत्तम रहेगा। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।